हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल ab padhega india में। आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे जो Eduteria पब्लिकेशन के द्वारा एक नई करंट अफेयर की बुक वार्षिकी 2025 के नाम से आई है, जिसमें कि 1 जनवरी 2024 से लेकर 20 नवंबर 2024 तक के सारे करंट अफेयर को संग्रहित किया गया है। एकदम से अप टू डेटेड बुक है। इस बुक के स्टार्टिंग में फटाफट 100 के नाम से 100 जो होता है वन लाइनर के फॉर्म में जीके लिखा हुआ होता है करंट अफेयर का। तो ये जो 100 वन लाइनर है उसको आज हम लोग एक एक करके देखेंगे। ये जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है, यहाँ से 2-3 मार्क्स आप एग्जाम में आराम से सिक्योर कर सकते हैं। इसका अगर आप लोगों को पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ के लिए वीडियो के दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक से जाकर टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर टेलीग्राम में जाकर सर्च कर सकते हैं ab padhega india, वहाँ इसका पीडीएफ जो है वो प्रोवाइड करवा दिया गया है। इस बुक के लास्ट में 15 प्रैक्टिस सेट दिए गए हैं। ये पंद्रह, इस पंद्रह, ये, इस पंद्रह प्रैक्टिस सेट जो है उसका पीडीएफ भी जो है, पीडीएफ और साथ ही साथ उसका वीडियो जो है वो ऑलरेडी अपलोडेड है। अगर आप नहीं देखे हैं तो जाकर प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। या जो है वो फटाफट 100.Com ये लिखा हुआ है, 13वां संस्करण है। तो आइए अब हम लोग देखते हैं। सबसे पहले इसमें जो है वो राष्ट्रीय तथ्यों की बात कही गई है, तो राष्ट्रीय तथ्यों को हम लोग एक एक करके इसमें देखते हैं। सबसे पहले कह रहा है कि भारत का पहला संविधान संग्रहालय, संविधान अकादमी और अधिकार एवं स्वतंत्रता संग्रहालय जो है वो कहाँ खुला है? तो यह जो है वो OP Jindal global university Sonipat में खुला है। रैक बैंक ने किस शहर में भारत के पहले अत्याधुनिक उद्देश्य निर्मित एआई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस डेटा सेंटर का शुभारंभ किया है? तो यह कहाँ किया है? इंदौर में किया है। सेमीकंडक्टर नीति को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? तो सेमीकंडक्टर नीति को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य है गुजरात। अंतर्राष्ट्रीय मस्तिष्क अनुसंधान संगठन यानी आईबीआरओ का निर्वाचित अध्यक्ष नियुक्त होने वाली विकासशील देश की पहली महिला कौन बनी है? तो वो एक सुभा टोले उनका नाम है, जो कि भारतीय हैं। भारत और स्पेन के प्रधानमंत्री ने सैन्य विमान बनाने के लिए भारत की पहली निजी सुविधा का उद्घाटन कहाँ किया, जहाँ सी टू नाइन्टी फाइव विमान का उत्पादन होगा? तो यह कहाँ किया है? इन्होंने बड़ोदरा गुजरात में भारत की पहली निजी सुविधा का उद्घाटन किया है। आगे है भारत के पहले जैव विनिर्माण संस्थान ब्रिक राष्ट्रीय कृषि खाद्य जैव विनिर्माण संस्थान का शुभारंभ कहाँ किया गया? तो यह किया गया है मोहाली में। भारत के पहले लेखक गांव का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो भारत का पहला लेखक गांव का उद्घाटन जो है वो उत्तराखंड में किया गया है। No code data integration platform data sync launch करने वाला पहला पेमेंट एंटी एग्रीगेटर कौन है? तो वो है रेजर पे। बिहार सरकार द्वारा राज्य के पहले ड्राई पोर्ट का उद्घाटन कहाँ किया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बिहार सरकार के द्वारा राज्य के पहले ड्राई पोर्ट का उद्घाटन जो है वो बिहटा पटना में किया गया है।
आगे है अनुसूचित जातियों एससी यानी शेड्यूल कास्ट को उपवर्गीकृत करके दलित दलित समुदाय के लिए उप कोटा लागू करने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो वह बना है हरियाणा। भारत का पहला एकीकृत राज्य स्तरीय साइबर कमांड और नियंत्रण केंद्र किस राज्य में लॉन्च किया गया है? तो यह किया गया है महाराष्ट्र में। सैन्य खुफिया कर्मियों को समर्पित पहला स्मारक सतर्क पार्क का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो यह किया गया है पुणे, महाराष्ट्र में। कोयला मंत्रालय की पहली कोयला गैलरी नामक प्रदर्शनी का अनावरण कहाँ किया गया? तो यह किया गया है राष्ट्रीय विज्ञान केंद्र नई दिल्ली में। पूर्वोत्तर भारत में पहली बार अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2024 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो पूर्वोत्तर भारत में पहली बार अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2024 का आयोजन जो है वो आईआईटी गुवाहाटी में किया जाएगा। माउंट सिंस पांगमा पर चढ़ाई करने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो उनका नाम है अर्जुन वाजपेयी। किस राज्य सरकार ने भारत का पहला पूर्ण digital lottery platform easy lottery dot in launch किया है? तो यह किया है किस राज्य सरकार ने? मेघालय राज्य सरकार ने। टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स किस शहर में इक्यानवे हजार करोड़ रुपए के कुल निवेश से भारत का पहला ग्रीनफील्ड सेमीकंडक्टर फैब बना रही है? तो यह जो है वो कहाँ बना रही है? धोलेरा, गुजरात में। सशस्त्र बल चिकित्सा सेवा के महानिदेशक का पदभार संभालने वाली पहली महिला अधिकारी कौन बनी है? तो वो बनी है वाइस एडमिरल आरती सरीन। किस राज्य के चुनाव आयोग ने भारत में पहली बार कागज रहित मतदान प्रक्रिया आयोजित की है? तो यह मध्य प्रदेश राज्य का जो चुनाव आयोग है वो भारत में पहली बार कागज रहित मतदान प्रक्रिया जो है वो आयोजित किया है। आगे है आईएएफ यानी इंडियन एयरफोर्स के तेजस लड़ाकू स्क्वाड्रन का हिस्सा बनने वाली भारत की पहली महिला पायलट कौन बनी है? तो वो बनी है स्क्वाड्रन लीडर मोहना सिंह। 16 सितंबर 2024 को किन शहरों के बीच चलने वाली भारत की पहली नमो भारत रैपिड रेल सेवा का शुभारंभ किया गया? तो भारत की पहली नमो भारत रैपिड रेल सेवा कहाँ से कहाँ तक? भुज से लेकर अहमदाबाद तक। राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने किस शहर में भारतीय कला महोत्सव के पहले संस्करण का उद्घाटन किया? तो भारतीय कला महोत्सव के पहले संस्करण का उद्घाटन किया गया है सिकंदराबाद में। देश भर में कैशलेस यात्रा करने के लिए अपनी तरह का पहला नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड किस राज्य के द्वारा लॉन्च किया गया? तो यह किया गया हिमाचल प्रदेश के द्वारा। एशियाई ओलंपिक परिषद के पहले भारतीय अध्यक्ष कौन बने हैं? तो उनका नाम है राजा रणधीर सिंह। आगे है कि भारत की पहली सिलिकॉन कार्बाइड विनिर्माण सुविधा जो है वो किस राज्य में स्थापित की जाएगी? तो यह किया जाएगा उड़ीसा में। बिहार की पहली खेल अकादमी और खेल विश्वविद्यालय का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो बिहार की पहली खेल अकादमी और खेल विश्वविद्यालय का उद्घाटन किया गया राजगीर नालंदा में। केंद्रीय कपड़ा मंत्री गिरिराज सिंह द्वारा किस नाम से भारत की पहली फैशन पूर्वानुमान पहल शुरू की गई है? तो किस नाम से किया गया है? फीजो नेक्स्ट के नाम से।
रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की अध्यक्षता में पहला संयुक्त कमांडरों का सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो पहला संयुक्त कमांडरों का सम्मेलन जो है वो लखनऊ उत्तर प्रदेश में आयोजित किया गया है। कौन सी कंपनी जो है वो वार्षिक राजस्व में 10 लाख करोड़ से अधिक प्राप्त करने वाली पहली भारतीय कंपनी बन गई है? तो वो बनी है रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड। उत्तर प्रदेश में पहला सेमीकंडक्टर पार्क जो है वो कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो उत्तर प्रदेश में पहला सेमीकंडक्टर पार्क जो है वो ग्रेटर नोएडा में स्थापित किया जाएगा। कौन सा राज्य जो है वो डिजिटल माध्यम से वारंट और समन जारी करने को मान्यता देने वाला पहला राज्य बन गया है? तो वो राज्य बन गया है मध्य प्रदेश। केरल सरकार और आईबीएम द्वारा सह आयोजित भारत के पहले अंतर्राष्ट्रीय जेएनएआई कॉन्क्लेव का आयोजन जो है वो किस शहर में किया गया? तो यह किया गया है कोची में। कौन सा राज्य है जो सैनिटरी पैड के लिए छात्राओं के बैंक खाते में राशि भेजने वाला देश का पहला राज्य बन गया है? तो वह राज्य है मध्य प्रदेश। भारत के पहले चावल एटीएम अन्नापूर्ति का उद्घाटन जो है वो कहाँ किया गया है? तो यह किया गया है भुवनेश्वर, उड़ीसा में। कौन सा राज्य जो है वो न्यूनतम समर्थन मूल्य पर सभी फसलों की खरीद करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है? तो न्यूनतम समर्थन मूल्य पर सभी फसलों की खरीद करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है? वो बना है हरियाणा। टाटा समूह द्वारा किस राज्य में भारत की पहली स्वदेशी सेमीकंडक्टर असेंबली और प्रशिक्षण सुविधा का उद्घाटन किया गया है? तो यह किस राज्य में किया गया है? असम में किया गया है। आगे है कि भारतीय वायुसेना का पहला बहुराष्ट्रीय वायु अभ्यास तरंग शक्ति 2024 का आयोजन जो है वो किस राज्य में किया गया? तो तरंग शक्ति 2024 का आयोजन जो है वो तमिलनाडु और राजस्थान में किया गया है। किस शहर में यातायात की भीड़ से निपटने के लिए भारत का पहला शहरी रोपवे नेटवर्क शुरू किया जाएगा? तो यह जो है वो किस शहर में किया जाएगा? शिमला में किया जाएगा। भारत के नए नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक कैग किन्हें नियुक्त किया गया है? तो यह नियुक्त किया गया है संजय मूर्ति को। यह भारत के पंद्रहवें कैग होंगे। इससे पहले चौदहवें थे गिरीश चंद्र मुर्मू। भारतीय रिजर्व बैंक किस वर्ष क्लाउड सेवा लॉन्च करेगा? तो भारतीय रिजर्व बैंक जो है वो 2025 में क्लाउड सेवा जो है वो लॉन्च करेगा। अब कुछ अंतर्राष्ट्रीय तथ्य जो दिए गए हैं उसको देखते हैं। कौन सा संस्थान जो है वो दुबई में अनुसंधान और नवाचार के लिए पहला अंतर्राष्ट्रीय केंद्र शुरू करेगा? तो यह करेगा आईआईटी मद्रास। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान दिल्ली के पहले अंतर्राष्ट्रीय परिसर का उद्घाटन जो है वो किस स्थान पर किया गया है? तो यह किया गया है अबू धाबी यूएई में। भारत ने जल पाइपलाइन प्रतिस्थापन परियोजना के वित्त पोषण के लिए किस देश को चार सौ सतासी दशमलव छः करोड़ रुपए की पहली रुपया आधारित ऋण सहायता प्रदान की है? तो भारत जो है वो किसको दिया है ऋण? मॉरिशस को दिया है। उन्नीसवीं अंतर्राष्ट्रीय औषधि विनियामक प्राधिकरण सम्मेलन की मेजबानी किस देश ने पहली बार किया है? तो भारत जो है वो इसकी मेजबानी पहली बार किया है।
आगे है कि किस संस्था के द्वारा बिजनेस रेड्डी बी रेड्डी इंडेक्स का पहला संस्करण जारी किया गया है? तो यह किया गया है वर्ल्ड बैंक के द्वारा, यानी विश्व बैंक के द्वारा। भारत किस देश के साथ मिलकर पहला राष्ट्रीय सुरक्षा सेमीकंडक्टर निर्माण संयंत्र स्थापित करेगा? तो यह जो है वो भारत संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ मिलकर करेगा। किस राज्य में भारत की पहली सुपर कैपेसिटर बी निर्माण सुविधा का उद्घाटन किया गया है? तो केरल में भारत की पहली सुपर कैपेसिटर बी निर्माण सुविधा का उद्घाटन किया गया। संयुक्त राष्ट्र द्वारा पहली बार किस तिथि को विश्व सफाई दिवस 2024 मनाया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहली बार विश्व सफाई दिवस मनाया गया है 20 सितंबर को। विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी WHO ने आधिकारिक तौर पर किस देश को विश्व स्तर पर कुष्ठ रोग को खत्म करने वाला पहला देश घोषित किया है? तो विश्व स्तर पर कुष्ठ रोग को खत्म करने वाला पहला देश घोषित किया गया है किसको? जॉर्डन को। आगे है कि दक्षिण के लिए संयुक्त राष्ट्र का पहला अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान प्रौद्योगिकी और नवाचार दिवस किस दिन मनाया गया? तो यह मनाया गया 16 सितंबर को। आगे है ICC international panel of development umpire में नामांकित होने वाली पाकिस्तान की पहली महिला एम्पायर कौन बनी है? तो उनका नाम है सलीमा इम्तियाज। ईरान में पहली महिला सरकारी प्रवक्ता के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो यह नियुक्त किया गया फतेह मोहाजेरानी को। कौन सा देश जो है वो मतदाताओं को सभी स्तरों पर न्यायाधीशों की चुनाव करने की अनुमति देने वाला पहला देश बन गया है? तो वो बन गया है मैक्सिको। संयुक्त राष्ट्र द्वारा पहला विश्व ड्यूचन जागरूकता दिवस किस तिथि को मनाया गया? तो यह मनाया गया है सात सितंबर 2024 को। कौन सा स्टार्टअप जो है वो नासा से ऑर्डर हासिल करने वाला पहला भारतीय स्पेस स्टार्टअप बन गया है? तो वो बना है पिक्सल। आगे है अरब जगत का पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र बरकाह परमाणु ऊर्जा संयंत्र कहाँ लगाया गया है? तो यह लगाया गया है अबू धाबी अमीरात यूएई में। आगे है कि पहले अंतर्राष्ट्रीय सौर महोत्सव 2024 का आयोजन कहाँ किया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहले अंतर्राष्ट्रीय सौर महोत्सव 2024 का आयोजन जो है वो नई दिल्ली में किया गया। विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा नेपाल का पहला स्वच्छ शहर और एशिया का दूसरा सबसे स्वच्छ शहर किसे घोषित किया गया है? तो उसका नाम है धूली खेल। दुनिया के सभी चौदह सबसे ऊंची चोटियों को फतह करने वाली सबसे कम उम्र के पर्वतारोही कौन बनी है? तो उनका नाम है नीमा रिंजी, जो कि नेपाल की हैं। एशियाई विकास बैंक का सिक्सटी नाइनवा सदस्य देश कौन बना है? तो यह बना है इजराइल। आगे है कि किस देश ने अपना पहला व्यापक जलवायु परिवर्तन कानून जो है वो पारित किया है? तो यह किस देश ने किया है? दक्षिण अफ्रीका ने किया है।
आगे है कि हाल ही में बिम्स्टेक व्यापार शिखर सम्मेलन का पहला संस्करण कहाँ आयोजित किया गया? तो यह किया गया है नई दिल्ली में। किस देश ने विश्व का पहला थोरियम आधारित पिघले हुए लवण वाला परमाणु ऊर्जा संयंत्र बनाने की घोषणा की है? तो यह किस देश ने किया है? यह किया है चाइना ने। किस देश के द्वारा अयोध्या के भगवान रामलला को दर्शाते हुए दुनिया का पहला डाक टिकट जारी किया गया है? तो अयोध्या के भगवान रामलला को दर्शाते हुए दुनिया का पहला डाक टिकट जो है वो किस देश के द्वारा जारी किया गया है? लाओस के द्वारा। कॉप 29 सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ किया गया? तो यह किया गया है बाकू, जो कि कहाँ है? अजरबैजान में है। आगे कुछ क्वेश्चंस जो है वो साइंस एंड टेक्नोलॉजी, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी से दिया गया है। भारत का पहला ग्रेट इंडियन बस्टर्ड चूजा कृत्रिम गर्भाधान कहाँ हुआ? तो यह हुआ राष्ट्रीय जीआईबी संरक्षण प्रजनन केंद्र जैसलमेर में। किस देश के शोधकर्ताओं ने दुनिया का पहला लकड़ी का उपग्रह लिग्रोसेट लॉन्च किया है जो मैंगनोलिया की लकड़ी से बना हुआ है? तो यह किस देश के शोधकर्ताओं के द्वारा किया गया है? जापान के शोधकर्ताओं के द्वारा। किस संस्था के द्वारा अंतरिक्ष आधारित परिसंपत्तियों और सेवाओं को बेहतर समझ प्रदान करने के लिए पहला अंतरिक्ष अभ्यास अंतरिक्ष अभ्यास 2024 आयोजित किया गया? तो यह किया गया हिंदी अंतरिक्ष एजेंसी। इसरो द्वारा अपना पहला एनालॉग अंतरिक्ष मिशन कहाँ लॉन्च किया गया? तो इसरो के द्वारा अपना पहला एनालॉग अंतरिक्ष मिशन जो है वो लेह लद्दाख में लॉन्च किया गया। आगे है बेंगलुरु स्थित स्टार्टअप स्वर्ण एआई ने किस मॉडल को लॉन्च किया है, जो एक स्वदेशी लार्ज लैंग्वेज मॉडल है? तो यह किसको किया है? सर्वम फर्स्ट को। भारत और किस देश की नौसेना ने हिंद महासागर में अपना पहला समुद्री साझेदारी अभ्यास एमपीएक्स आयोजित किया? तो भारत और किस देश ने किया है? भारत और जर्मनी ने। फिर है भारतीय नौसेना और किस देश की नौसेना ने गोवा तट पर दोनों पक्षों के कैरियर स्ट्राइक्स ग्रुप द्वारा पहला अभ्यास किया है? तो भारतीय नौसेना और इटली के नौसेना ने। इंडियन इम्यूनोलॉजिकल्स ने भारत के पहले जीका वैक्सीन के नैदानिक विकास के लिए किसके साथ साझेदारी किया है? तो यह किया है आईसीएमआर के साथ साझेदारी किया है। आगे है WHO द्वारा M V A B N vaccine को किस बीमारी के खिलाफ पहला टीका घोषित किया गया है? तो एमपॉक्स बीमारी के लिए इसको पहला टीका घोषित किया गया है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन द्वारा भारत के पहले अंतरिक्ष स्टेशन के पहले बेस मॉड्यूल को किस वर्ष तक लॉन्च करने की योजना है? तो इसको 2028 तक लॉन्च करने की योजना है। किस देश ने अपनी पहली बैलिस्टिक मिसाइल ह्रीम टू का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? तो यह किस देश का है ह्रीम टू? यूक्रेन का। गोवा शिपयार्ड लिमिटेड द्वारा पहला सदस्य रूप से निर्मित प्रदूषण नियंत्रण पोत कौन है? तो वो है समुद्र प्रताप। भारत ने हाल ही में अपना पहला पुनः प्रयोज प्रयोज हाइब्रिड रॉकेट लॉन्च किया है, उसका नाम क्या है? रूमी। ठीक है, ये रीयूजेबल है, दोबारा इसको यूज किया जा सकता है।
आगे है कि डीआरडीओ ने 16 नवंबर 2024 के किस राज्य के डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप से भारत की पहली लंबी दूरी की हाइपरसोनिक मिसाइल की उड़ान का सफल परीक्षण किया है? तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप कहाँ है? उड़ीसा में है। डीआरडीओ ने 13 अगस्त 2024 को सुखोई सुखोई थर्टी एमकेआई प्लेटफॉर्म से लॉन्ग रेंज ग्लाइड बम का पहला सफल उड़ान परीक्षण किया है। इसका क्या नाम है? तो इसका नाम क्या है? इसका नाम है गौरव। आगे कुछ क्वेश्चन पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी से दिया गया है। किस राज्य का दुर्गेश अरण्य प्राणी उद्यान टिकाऊ और पर्यावरण अनुकूल बुनियादी ढांचों के लिए आईजीबीसी से प्रमाणन प्राप्त करने वाला भारत का पहला चिड़ियाघर होगा? तो यह किस राज्य का है? हिमाचल प्रदेश का। भारत मिशन मौसम के अंतर्गत कहाँ अपनी तरह का पहला क्लाउड चैम्बर स्थापित किया गया है? तो यह किया गया भारतीय उष्णकटिबंधीय मौसम विज्ञान संस्थान यानी आईआईटीएम पुणे में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस स्थान पर गेल इंडिया लिमिटेड के पहले कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट का उद्घाटन किया है? तो यह किया है रांची, झारखंड में। आगे है कि देश की पहली आधुनिक और आत्मनिर्भर लाल टिपारा गौशाला का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा कहाँ किया गया है? तो यह किया गया है ग्वालियर, मध्य प्रदेश में। किस मंत्रालय ने कुशल जल प्रबंधन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से जल ही अमृत योजना शुरू किया है? तो जल ही अमृत योजना जो है वो आवास एवं शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग ने किस शहर में भारत के पहले CO2 से मेथनॉल पायलट प्लांट की आधारशिला रखा है? तो किस शहर में रखा है? पुणे, महाराष्ट्र में। एशियाई गिद्धों के लिए दुनिया का पहला संरक्षण और प्रजनन केंद्र जो है वो कहाँ स्थापित किया गया है? तो यह स्थापित किया गया है उत्तर प्रदेश में। आगे है कि हाल ही में नेट जीरो कार्बन एमिशन का दर्जा प्राप्त करने वाला भारत का पहला हवाई अड्डा कौन बन गया है? तो यह बना है इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, नई दिल्ली। नवीकरणीय ऊर्जा में प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य है? तो नवीकरणीय ऊर्जा में प्रथम स्थान पर है राजस्थान। भारत का छप्पनवा टाइगर रिजर्व किसे अधिसूचित किया गया है? तो यह किया गया है गुरु गुरु घासीदास और तमोर पिंगला टाइगर रिजर्व, जो कि कहाँ में है? छत्तीसगढ़ में है। अब आगे कुछ क्वेश्चंस खेल कूद से दिए गए हैं। मार्च 2025 में पहले international e sports master championship का आयोजन किस देश में होगा? तो यह होगा हमारा प्यारा देश भारत में। गाम्बिया के खिलाफ टी ट्वेंटी इंटरनेशनल का सबसे बड़ा स्कोर 344 रन किस देश ने बनाया है? तो गाम्बिया के खिलाफ किसने बनाया है? जिम्बाब्वे ने बनाया है। कश्मीर घाटी में पहली बार किस स्थान पर अंतर्राष्ट्रीय मैराथन का आयोजन किया गया है? तो यह किया गया है श्रीनगर में। भारत के लिए 50 अंतर्राष्ट्रीय गोल करने वाली पहली महिला फुटबॉल खिलाड़ी कौन बनी है? तो उनका नाम है नांगोम बाला देवी।
किस देश ने अपना पहला महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का खिताब जीता है? तो वह किस देश ने जीता? न्यूजीलैंड ने जीता है। आगे है कि हाल ही में टेस्ट क्रिकेट में 300 विकेट लेने वाले पहले भारतीय बाएं हाथ के स्पिनर कौन बन गए हैं? तो उनका नाम है रविंद्र जडेजा। हंगरी में आयोजित 45वें शतरंज ओलंपियाड में किस देश की पुरुष और महिला टीमों ने अपना पहला स्वर्ण पदक जीता है? तो भारत की टीमों ने। पैरालंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय तीरंदाज कौन बने हैं? तो उनका नाम है हरविंदर सिंह। क्रिकेट इतिहास में सबसे कम उम्र में रणजी ट्रॉफी में पदार्पण करने वाला खिलाड़ी कौन है? तो वो है वैभव सूर्यवंशी, जो कि समस्तीपुर बिहार के हैं। महिला टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 3000 रन पूरा करने वाली दूसरी भारतीय क्रिकेटर कौन बन गई हैं? तो उनका नाम है स्मृति मंधाना। और पहली कौन थी? तो वो थी हरमनप्रीत कौर। तो यह था हमारा आज का वीडियो। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ इस वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिला तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आ रहा है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। अभी तक आप इस चैनल पर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन जो है वो आपको मिलते रहें। इस बुक के लास्ट में 15 प्रैक्टिस सेट दिया गया है, वो पंद्रह प्रैक्टिस सेट जो है वो धीरे धीरे करके अपलोड कर दिया गया है, कर दिया जाएगा। आप लोग चाहें तो जाकर उसको भी देख सकते हैं, वो आपके आगामी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए काफ़ी उपयोगी साबित होगा। Thanks for watching.